उत्तर प्रदिश के कुशिनगर जिले के दूदधी बजार इलाके के पास मानव रहित क्रोसिंग पर बच्चों से भरी स्कूल वेंट ट्रेन की चपेट में आ गई मैजिक में सवार अब तक 18 बच्चों की मौत की ख़बर का अनुमान है हलंकि मोत की संख्या को लेकर भर्रम की इस्ति बनी हुई है प्रशासन ने 13 बच्चों की मौत की पुष्टि की है लेकिन मौके पर मजूद लोगों की अनुसार कम से कम 15 से 20 बच्चों की मौत हो चुकी है घटना की सूचना मिलते ही पुलीस परशासन से परीजनवी घटना इस्तल पहुचे जहां चारों तरफ पड़े नन्य मौनने बच्चों की लाशों को देखकर चीख पुकार मच गई मामला दुदई बजार इस्तेते की स्कूल के बच्चों को छोणने जारी मैजिक वैन के ट्रेन के टकरा जाने का है जिसमें लगवब 18 बच्चों की मौत हो गई मैजिक वैन मानव रहित रेलवे फाटा को क्रोस कर रही थी तब ही अजानक एक पैसेंजर ट्रेन ने मैजिक वैन को टकर मार दी टकर इतनी भीशन थे की बच्चों की वैन के पर खच्चे उड़ गए उसमें सवार 18 बच्चों से इद ड्राइवर की भी मौत होना बताया गया है घटना से नाराज भारी संख्या में गरामिनों ने रेल मार्क पर जाम लगा दिया गरामिनों की मांग थे की मरतक बच्चों के परिजनों को पचास लाग और घायलों के परिजनों को 25 लाग कम मौजा दिया जाए गरामिन लगतार रेलवे प्रशासन और केंदर सरकार के खिलाफ नारे बाजी कर रहे थे जानकारी के अनुसार टाटा मैजिक में कुल 20 बच्चे सवार थे मानव रहित क्रोसिंग क्रोस करते समय था वे बढ़नी पैसेंजर ट्रेन सामने आ गई उसी समय यह बड़ा हाथ साथ सामने आया इस घटना में घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में पहुँचाया गया घटना के तुरंत बाद ही सीएम योगी ने दुख जताते हुए अधिकारियों से तुरंत मज़द करने को कहा साथी सीएम ने बीडित परिवारों को दो लाख रुबे मौवजा देने का एलान किया उधर बीया मोदी ने भी हाथ से की जानकारी मिलने पर दुख जताते हु उत्तर प्रदेश से एक दुखत समाचार मिले उत्तर प्रदेश किशिनगर कि में जो हमारे बच्चे स्कूल बेन में जा रहे थे और रेलवे से टकरा गए काफी बच्चों की मृत्ति हो गए बहुत बड़ी दुखत समाचार मुझे यहां आते ही सब मिला बहुत पीड़ा कि बढ़ी दुखत समाचार मुझे लुखत समाचार मिले अजाए कि लिए प्रदेश से एक्षार मुझे हमारे भाल 중요ान Charlotte